और निगमों में नुक्तियों के साथ साथ कैबिनिट विस्तार का एक एहम उद्दा मुख्य मंत्री का केंद्री नित्रित्व के साथ चर्चा के लिए रहेगा क्यूंकि मंत्री मंदल में तीन पद अभी भी खाल नहीं है इसके लिए कांगडा से सुधीर शर्मा याद विंद मंद्ध है लेकिन दर्मानी एक मात्र ऐसे लेता है जिसे डिली वी तयार है सी एम भी तयार है लेकिन इनकी ओत जिस प्रकार से लंबे स्मेस से लटकई है उसका बड़ा बड़ी बजाई यह है कि दो न्यमुंत्री कौन होंगे कांगडा को मंत्री पद मिलना ते है अब कि कांग्रा से सिर्फ एक मंत्री लिया जाए दूसरा मंत्री क्या हमिरपूर को दिया जाए या किसी और जिला की लाटरी खोली जाए या फिर क्या दोनों मंत्री कांग्रा को दिये जाए और दो मंत्री कांग्रा को देने हैं तो किस प्रकार से ख्षेत्रिय जाती है तमाम संत कार की होगी मुक्या मंत्री सुखविंदर सिंग सुखु पहले यह मन बना चुके हैं कि उन्होंने छे महिने का वक्त अपनी कैबिनेट को दिया मंत्रियों की परफॉर्मेंस देखी और इस अधार पर मंत्रियों के विभाग भी बदलेंगे यानि कि यहां पर अगर परफॉलियो भी यहां पर दिये जाने की प्लानिंग है लेकिन अब देखने बाली बात यह है क्या सही माइने में अब सीम सुखु का यह दिल्ली दोरा बापसी पर मंत्री मंडल का विस्तार इस मानसून सत्र से पहले होगा या फिर अस्वासन ही अस्वासन रहेगा और लं मेल के साथ सरकार काम कर रही है उन्होंने का कि जो दिक्कतें पेश आ रही थी उन्हें सुलजा लिया गया है और उन्होंने विपक्ष पर भी जवरदस्त निसाना साते हुए का कि आपदा पर विवक्ष को राजनिती नहीं करनी चाहिए हम सभी को राजनिती से उपर आना कहना कि आपदा मैं मिलकर मदिद के लिए सब को आगे आना चाहिए आपदा से कुलू मंडी में क्षती गरस्त सीवरेज कीमों पर आज उन्होंने एक बड़ी बात कहते हुए कहा कि इन्हें प्रात्मित्ता के अधार पर रिस्टोर किया जाएगा सीवरेज का गंदा पानी काम चल रहा विक्रमाद सिंग ने कहा कि नहीं की दो प्रमुक्त सडकें बंद हैं शिमला चंडीगर मंडी मनाली इन दोनों हाइवे में प्राकृतिक आपदा के चलते क्षती गरस्तिये जुरूर सडकें हैं लेकिन इन्हें खोलने का युद्ध सर पर राजे सिरकार काम कर रही है आज विरोजगार सरीरिक सिक्षिकों ने शिमला में धरना दिया और इस धरने के दोरान उन्होंने राजे सिरकार को एक मां का अल्टीमेटम देते हुए रिजल्ट घोशित करने की यहां पर गोहार लगाई और कहा कि अगर रिजल्ट घोशित नहीं हुआ तो अंसन सिक्षब इबाग ने चात्रों को होमबर्क ना को होमबर्क के साथ खेल-खेल में इवैलूएट करने के लिए का आये चात्रों पर होमबर्क का दवाब ना डालने के भी एजुकेशन डिपार्डमेंट को निरदेश जारी किये हैं और अपने पारित अदेशों में काये कि पढ़ाई में कमजोर होश्यार चात्रों की पहचान करनी होगी होमबर्क ना करने वाले चात्रों को दंडित ना किया जाए डांटा ना जाए जाहिर तोर पर हिमाच्रों प्रदेश में कई जगा 42 दिन बाद स्कूल खुले हैं के इक शेत्रों में दो हफते तक स्कूल अब जिला उप निदेशिक स्थर पर जेवीटी की भरती की जाएगी और भरतियों में हो रही धांदली को लेकर प्रारंबिक शिक्षा विवाग ने ये बड़ा फैसला लिया है प्रारंबिक शिक्षा निदेशाले में भरतियों की बैरिफिकेशन एडिशनल डिरेक्टर क कि ये देखता में गठित कमेटी कर रही है सिक्षा विवाग के चार और अफसर इस कमेटी में शामिल किये गए हैं बता दे कि सरकार ने बैच 20 बरतियों का प्रोसेस सुरू हो गया है जेवीटी के 500 से जादा पद बैच 20 भरे जाने हैं जेवीटी बरति में जेवीटी और दोनों को फिलाल यहां पर मोका दिया गया है लेकिन क्या यहां पर बीएड वाले बने रहेंगे या बाहर जाएंगे यह सुप्रीम कोड के आउटकम्स यानी की अंतिम फैसलाने के बाद डिसाइड होगा बहराल vereον में सुप्रीम कोड में महतेपूर्ण सनवाई है हलां कि यह मामला हिमाचल परदे से जुड़ा नहीं है लेकिन नियम कोई बढ़ी राजी केस सुप्रीम कोड में सनवाई होगी ऐसे में अगर कल कोई बड़ा फैसला एक हैसला के सुप्रीम कोड से आता है और इश पारित हो कि अब निगडब विश्य में हिमाचल परदेश में जितने भी सिरकारी विवागों में भरती होंगी फिक्स एमाउंट पर की जाएगी यानि कि कॉंट्रेक्चुल को यहां पर समाप्त करने की कवाई चल रही थी 60% की रेसों से जिस परकार पहले दो साल वेतन देने का प्रावधान था उसे लेकर 13 अपरेल की कैबिनेट में ये फैसला पारित हुआ था लेकिन इसे लेकर राज्य सरकार ने राज्य सरकार के कार्मिक विवाग ने एक नई नोटिफिकेशन जारी करते हुए कहा है कि रूल्स चार और रूल 15 में बदलाब का फैसला जिस परकार से कैबिनेट में लिया गया था उस फैसले पर फिलाल रोक रहेगी और इस पुराने फैसले को रोक कर पहले की तरह भरतियां यानि कि दो साल के कॉंट्रेक्चुल के अधार पर 60% के अधार पर हिमाचल परदेश के तमाम सरकारी विवागों में भरतियां होती रहेंगी अब कैबिनेट में हुए फैसले को फिलाल रोक जरूर दिया है लेकिन उस फैसले को निरस्त नहीं किया है फिलाल जनता का या युवाओं का विरो देखते हुए उस फैसले को होल्ड कर दिया गया है और फिल वक्त अभी फिलाल जो भरतियां होनी है वो पुरानी बिवस्ता के तहती पर दो साल के अनवंद कारेकाल और जिस प्रकार से अनवंद कारेकाल में वेतन मिलता है जो भरति पदोंती के नियम है उसी अधार पर होगी टीचर ट्रांसपर पॉल्सी को लेकर एक बार फिल हल चलते जो गई है सरकार के अदेश पर इस पर तुरंट प्रभाब से कारवाई सुरू कर दी है सनिवार को हिमाचिल प्रदेश के सची वाले में टीचर ट्रांसपर पॉल्सी को लेकर एक बैठक बुलाई गई है और विशेस सचिब सिक्षा विवाग के विशेस सचिब पंकज राए समय तीनों निदेशक बैठकर इस पॉल्सी का ड्राफ्ट त्यार करेंगे इस सधार पर सेक्रेटरी एजुकेशन को ये पॉल्सी का ड्राफ्ट राज्य सरकार को भेजा जाएगा इसके बाद मामला कैबिनिट में आएगा और माना जा रहा है कि साल के अंत तक टीचर ट्रांसपर पॉल्सी हिमाचिल प्रदेश में सुखु सरकार लागू कर देगी विजली बॉर्ड की बात की जाए तो विजली बॉर्ड में OPS को देने पर एक और अपती इस समय वित्विवाग की तरफ से लग गई है क्योंकि विजली बॉर्ड की सर्विस कमीटरी ने वित्विवाग को OPS बाली का एजंडना बेढ़ जा था वित्विवाग ने पत्तियों के साथ इस proposal को वापिस विजली बोर्ड को लटा दिया है और इसमें कहा गया कि विजली बोर्ड ने अपने करमचारियों की स्थिति स्पस्ट नहीं की है Finance ने अपनी observation में कहा है कि विजली बोर्ड को बताना होगा कुल विजली बोर्ड के कितने करमचारी हैं किस category के कितने करमचारी हैं कब से उन्हें OPS मिलना बंद हो गई थी कब से NPS सुरू हुई है कितने करमचारी new pension scheme में contribute कर रहे हैं और ये पूरा विस्तार से उनसे ये पूर भाली के finance की notification के नहीं लगेंगे यहां पर विजली बोर्ड को अपनी proposal बेजनी होगी विस्तार से बेजनी होगी कुल कितने करमचारी किस category में कितने करमचारी कितना contribution प्रतिमा दे रहे हैं और इससे राज्य सरकार को वितिय बोज क्या कितना पड़ेगा और इसकी विस्तार से रिपोर्ट भेजने पर ही ओल्ड पेंशन भाली की notification बीली बोर्ड के करमचारी की संबब हो पाएगी